रिफ्यूजी फिल्म से अपने करियर्ण की शुरुआत करने वाले अभिशेक बचन अपने फैंस के दिलों पर राज करते हैं अभिशेक की तुलना हमेशा उनके पिता अमिताब से की गई है हलाकि अभिशेक अभी अपने काम को नहीं बलकि अपने घर को लेकर सुर्खियों में हैं दरसल जहां एक तरफ सेलिप्स नए घर खरीद रहे हैं तो वहीं अभिशेक बचन ने अपना एक घर बेच दिया है हाली में रानी मुखर जी ने करोरों का एक नय अपार्टमेंट खरीदा है लेकिन दूसरी तरफ अभिशेक बच्चन ने मुंबई में अपने लगजरी अपार्टमेंट को ही बेच दिया है इस बात को जानकर फैंस भी खासा हैरान है दरसल अभिशेक बच्चन ने अपने एक पुराने अपार्टमेंट को 46 करोर रुपे में बेचा है दरसल अभिशेक और उनके परिवार का कोई भी सदस इस अपार्टमेंट में नहीं रहता था अक्टर अपनी पतनी एश्वरिया राई बच्चन और बेटी आराध्या बच्चन के साथ मुंबई में बच्चन परिवार के घर जालसा में ही रहते हैं वहीं एक खबर की माने तो अभिशेक बच्चन का यह घर अब रॉई 360 में 37 स्विफ फ्लोर पर था इतना ही नहीं इस घर को 2014 में अभिशेक बच्चन ने 41 करोर में खरीदा था खास बात तो यह है कि इसी बिल्डिंग में अक्षा कुमार और शाहित कपूर के भी अपार्टमेंट है लेकिन अभ अभिशेक ने इस घर को क्यों बेचा है किसी को अब तक ये बात पता नहीं है आला कि फैंस भी इस बात को जान कर थोड़े हैरान है आपको बता दे कि इसी साल मई में अमिता बच्चन ने एक अपार्टमेंट खरीदा था प्रोपर्टी वेव साइट जेप के डॉट कॉम की रिपोर्ट के अनुसार अंधेरी में खरीदे गए इस घर की कीमत 31 करोड बताई गई है वहीं अभिशेक बच्चन के वर्क फ्रंट की बात की जाए तो एक्टर आखरी बार दबिग बुल में नजर आये थे स्टॉक ब्रोकर हर्श्रद महता के जीवन पर आधारित इस फिल्म के लिए अभिशेक की काफी तारी भी हुई थी अब अभिशेक बच्चन फिल्म दसवी में निम्रत कौर और फिल्म बॉब बिस्वास में चित्रांगदा सेन के साथ दिखाई देने वाले हैं Bureau Report, Big News 24 x 7